फुजिकल साइंस का जो पहला चाप्टर है इसका नाम है कंसर्ण अबाउट आर इंवार्मेंट यह जो हमारा इंवार्मेंट है इसके प्रति हमारे कुछ कंसर्ण से जो होने चाहिए पर यह तब डेवलॉप होंगे जब हमें हमें इसकी जानकारी मिलेंगे दरशल एक सब्जेक्ट क्लास में इन्टिद्यूज किया गया था जिसका नाम है इविएस लेकिन सब्जेक्ट को इंडिवीजवल वालु बहुत कम मिल रही थी इसलिए सब्जेक्ट में मौडिफिकेसन करके यहां अब जो कर दिया गया है हर एक सब्जेक्ट के साथ आपको प्रयावरण तो सबसे पहले को दिखेंगा structure of the atmosphere यानि हमारा जो यह atmosphere है जो हमारे surrounding है इसके जो structure है उसको हम सबसे पहले समझेगे आज ये class में इसे structure से जुड़ी हुई चीजे मैं आपको पढ़ाऊँगा ये जो हमारा structure है ये कैसा है actually इसमें different layers है उन layers के बारे मैं आपको बताऊँगा layers को समझने के बाद उसमें एक बहुत important layer है जिसका नाम है ozone layer वो भी आज आपको clear कर रहाँगा तो चले स्टार्ट करते हैं discussion एक एकर करके समझते है ये जो figure आपके सामने दिख रही है मैंने ये figure एक website से डाउनलोड की है फिलहाल मेरे पास वेबसाइट का जो source है मुझे याद नहीं है लेकिन बहुत ही खूबसूरत से figure है और मुझे बहुत पसंद आई और मैंने देखा है कि इससे अगर बच्चे को समझाया जाए तो जिस भी website की ये थी मैं अभी आपको उसके बारे में ज़रूर बताऊगा लेकिन फिलहाल मेरे पास information नहीं है इसलिए मैं नहीं बता पा रहा बहुत खूबसूरत है और बहुत ही सारी चीज़े आपको सिर्फ इस एक picture को देखके समझ में आ जाएगी मैं आपको इसे समझानी के लिए अपने next page में लेके चलता हूँ तो यहां पर आप देख पा रहे हैं आपके सामने लिखा गया है troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere, and ionosphere इसके बाद है exosphere यहां पर 5 sphere की बाद की गई है दरसल आप इस figure को देखिए यह हमारा earth है और इस earth के ऊपर में यहां पर एक light sky color है जिसमें clouds रखे गया है जिसमें आपको दिख रहे हैं कि parachute रखा गया cheap जिसमें आपको दिख्यरा plane रखा गया है यह सारी चीजें इसके ओपर में तीसरा color लियागया है यह colors actually different layers को indicate कर रहे हैं जानि हमारे earth के surface के ऊपर में पहला layer हि उसके ऊपर में दूसरा एक layer है, उसके उपर में तीसरा एक layer है, फिर एक और layer है, इस तरह से different layers है, अब आप एक बात यहां समझ सकते हैं, अगर earth के surface के उपर में पहला layer जो है, उस layer का कोई नाम रखना चाहिए, वैसे दूसरे layer का कोई नाम रखना चाहिए, और ऐसे ही करके अलग-अलग layers का मतलब मैं कह सकता हूँ कि appropriate, यानि सठीक नहीं है, कुछ चीजे हैं जो इसमें और correction की जा सकती थे, लेकिन उस correction के वज़े से यह figure इतना clear नहीं हो पाता, जितना clear यहां पर दिख रहा है, इसलिए मैंने इसे as it is use किया है, चलिए, जानते हैं उन layers के बारे, तो जो पहला layer है उसका नाम है troposphere, यह troposphere क्या है, चलिए जानते हैं, आप इसे पढ़ेंगे, living at the surface of the earth, we are usually only aware of the events happening in the lowest layer, that is the troposphere, it contains most of our weather clouds, rain, snow, तो यह जो हमारा cloud है, rain है, snow है, एक exam में question आता है, इसी से कि यह किस layer में form होता है, answer आप क्या बोलेंगे, troposphere में, in this part of the atmosphere, the temperature gets colder as the distance from the earth surface increases, आपको यहाँ पर एक और बात पता चली, कि जब आप इस layer में, ऊपर की तरफ जाते हो, तो temperature decrease होती है, the temperature gets colder as the distance of the earth surface, तो जैसे आप earth के surface से distance बढ़ाते हो, temperature जो है, वो colder होता है, एक temperature drop होता है, the top of the troposphere, the top of the troposphere is called tropopause, तो यह question भी पुछा जाता है कि tropopause कहा है, आपके answer देंगे, tropopause, troposphere के ऊपर इस्थे थे, clear हो गया, तो इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं, this is the lowest at the poles, where it is 5 km above the earth surface, it is highest 16 km near the equator, तो यह जो last line है, आपको बहुत important line बताई जा रही है, मैंने इसे bold भी कर रहा हुआ है, कह रहा है कि अगर आप अर्थ के, इसी चीज के मैं बात कर रहा था about accuracy, कि अगर आप अर्थ के surface से पोल की तरफ जाए, अर्थ का पोल समझते हैं, पोल धूब, जिसे हिंदे में धूब कहते हैं, पोल की तरफ जाए, तो पोल पे जो इसका height है, वो बस 5 km तक है, लेकिन अगर आप इसके equator की तरफ आए, तो जो इसका height है, वो 16 km है, यानि हम लोगों ने जो diagram दिखाया, उसमें दिखाया कि अर्थ के surface के उपर में ये एक जो layer है, ये uniform layer है, जबकि ये uniform layer नहीं है, ये जो layer है, ये poles पे बहुत कम है, जबकि अगर बात करें हमारे equators पे तो ये वहाँ बहुत जादा है, clear हो गया, तो ये एक पहला point था, और पहला layer था, अब आपको इन सब चीजों से जो जो चीजे पता चली, उनको एक एक करके समझते हैं, उनको एक note बनाईए, आप लोग अपनी copy में, पहला चीज आप लोगों ने क्या समझा, कि आप जब ऊपर की तरफ जाते हो, तो temperature, distance ब जाता है, एक और information हम लोग ने इसमें से देखा, जो की था, कि इसका pole पे कितना distance है, कितना height है, और इसका height equator पे कितना है, ये जो चार line इसमें दिये गया है, चारो के चार objective question के point of view से बहुत important है, तो इस note में मैंने जब इन सारी चीजों को डालने की courses किये, तो मेरी courses यही थ कि मैं आप लोगों को इस तरह से provide करूँ ये सारी चीजे, कि एक चीज में जितने भी objective questions पूछे जाते हैं, वो सब कुछ collect हो जाए, अगर ये information आप note down करके practice रभ में रखोगे, उसे definitely learn करोगे, तो आप लोग आने वाले जो test series है, उसमें आप लोग बहुत अच्छा perform कर पा ओके, तो आप stratosphere देख पा रहे हैं, this extends upward the tropopause, मतलब tropopause के उपर में है, about 50 km, where jet aircraft fly, तो jet aircraft यहां पर fly करता है, तो आपको क्या बता चला, इस layer में क्या present रहता है, जैसे पिछले वाले में natural चीजे थी हमारे पास, clouds, rain, snow की बात हो रही थी, इसमें jet airplane की बात की जा रही है, contains much of the ozone in the atmosphere, तो ozone जो है, मैंने बताया था, ozone layer के बार में मैं discuss करने वाला हूँ, उसका जो maximum ozone है, वो इसी हमारे layer में present रहता है, stratosphere में, the increase in temperature, the increase in temperature with height occurs because of absorption of ultraviolet radiation from the sun by the ozone, तो यहां पर आपको एक बहुत जरूरी सीज समझने है, पिछले वाले में लोगोंने समझा, कि जब आप अर्थ के layer की ऊपर की तरफ जारे तो temperature drop हो रहा है, जिबकि यहां ultra हो रहा है, अपने चीज नोटिस की, the increase in temperature with height, मतलब जब height बढ़ाओ गे तो temperature कमेगा नहीं, बढ़ेगा, क्यों ऐसा हो रहा है, इसका reason भी mention किया गया, ये भी एक question पूछा आता है, ऐसा क्यों होता है, पर with increase in height, temperature decrease करने के जगा में increase करता है, तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यहां पर ozone layer है, जो ultraviolet rays को absorb करते हैं, और जितना ज्यादा absorb करेंगे, उतना ही ज्यादा temperature increase करेगा, तो ये इसका reason है, और sun के ultraviolet rays को absorb करके, ozone, चुकि इसमें ozone present है बहुत ज्यादा, तो ozone उसे absorb करता है, जि करेंगे कि इसके बाद ozone layer को separately दिया जाता है, बहुत सारे बुक अलग-अलग तरीके से represent करते हैं, मैंने आपको जो note दिया है, इसमें मैंने ozone को stratosphere के साथ ही रखा हुआ है, आपके बुक में में भी यह differently दिया, separately दिया गया होगा, तो आप separately भी पढ़ सकते हैं, चले हम हो गया, नॉर्मल हमारे जैसे stratosphere में था, ट्रपोस्पर में था वैसे ही, अब mesosphere में हो गया, जैसे आप height बढ़ा होगे temperature कमेगा, कह रहे है, reaching a minimum of about minus 90 degree centigrade, तो इस sphere में जाकर, यहां पर आप रहते हो, जिसमें आप height बढ़ाने पर temperature कमता है, even minus 90 degree centigrade तक आप इस atmosphere पे चले जाएंगे, तो मान लिजे कि मैं superman की बात करता हूं, superman उड़ रहा है, तो वहां उसका temperature decrease करके, minus 90 degree centigrade तक आजाएगा, अब minus 90 degree centigrade पर वो survive कर पाएगा, यह तो superman को पता होगा, और आपको पता है, यह सब स्विप साइन्स फिक्शन है, तो इसका real world से कोई लेना दिना नहीं है, और हम पढ़ रहा है physics, जो real है, तो science fiction के साथ, बस example मैंने करनेट करन की कोशिस की, आगे बढ़ते हैं, इसके बाद का जो लेयर है, उसका नाम है thermosphere and ionosphere, उसके बार में जानते हैं, the thermosphere lies above the mesopause, अब mesopause इसके ठीक अपर लेयर को कहा जाता है, जहां पर temperature यह minus 90 degree centigrade है, thermosphere lies above the mesopause and a region in which temperature again increases with height, exception फिर हम में मिला, the temperature increases is caused by absorption of energetic ultraviolet and x-ray radiation from sun, तो इस ले में भी without x-ray, sorry without ozone gas, यहां पर हम लोग देख रहे है, ultraviolet ray का absorption हो रहा है, UV rays का और x-ray का absorption हो रहा है, जो sun से आ रही है, इस वज़े से यहां पर height बढ़ने पर temperature बढ़ती है, thermosphere also includes the region called ionosphere, इस ही के अंदर में ionosphere की भी बात की गही है, it is the region of the atmosphere that is filled with charged particles, the high temperature is in the thermosphere can cause molecules to ionize, तो यहां पर ionize कर सकते हैं, अब ionize क्या होता है, physics के आने वाले chapter में हम लोग इसे और details में पढ़ेंगे, अभी फिलाल बताते हैं, जब कोई भी एक element की उपर में charge आ जाता है, यही प्लस या माइनिस तो हम उसे ionize कहते हैं, हम लोग जब इसके chemistry वाले section में जाएंगे तो हम लोग इसे details में पढ़ेंगे, the temperature in the ionosphere just keeps getting hotter as you go up, तो जैसे आप उपर जाओगे यहां पर पढ़ेगा, last है exhaust sphere, इसके बार में पढ़ेंगे, the region above 500 km is called exhaust sphere, तो 500 km तक वो exhaust sphere है, it contains mainly oxygen and hydrogen atoms, this is the region where atoms and molecules escape into space, तो यहां पर atom and molecules जो है वो space में चले जाते हैं, यानि कि 500 km तक आपक सर्फेस से उपर जाना पढ़ेगा, उसके बाद आप space में जाओगे, तो आपको क्या समझ में आ रहा है, जो हम अर्थ के सर्फेस से जहां पर हम लोग रहे हैं, वहां से लगभग 500 km तक आपके different layers है, और उस 500 km के ऊपर बिल्कुल vacant हो रहा है, I hope कि यह सारी चीजे clear हो चुक यह बहुत important layer है हमारे लिए, क्यों यह important है, तो इसका importance यह है कि इस layer में ozone gases होते हैं, जो sun के ultraviolet rays को absorb करते हैं, आपके मन में आ सकता है कि सर यह thermosphere में भी होता है, thermosphere में में इसका जो amount है वो इसके comparison में बहुत कम होता है, और ozone layer में यह इतनी ज्यादा quantity absorb करते हैं कि अगर उसक एक छेद, यानि आपको साइद यह बात पता है कि ozone layer में अभी holes बनने लगे हैं, और वो hole इतना harmful है कि thermosphere के जितने amount में radiation को absorb करता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बलकि ozone layer में एक hole huge amount of ultraviolet rays को pass करने देगा, तो यह बहुत ज्यादा harmful है हमारे लिए, चले इस बार में discuss करते हैं, अब देख सकते हैं, अर्थ के surface के उपर में मैंने यहाँ पर ozone layer दिखाया है, subtle stocks.com वहां से यह image लिया गया है, हम really thankful to them कि उन्होंने इतना beautiful image free of cost provide किया है, आप लोग बिल्कुल इन वेबसाइट को visit करें, जहां से आप लोग को इस तरह की चीज़े मिलेगी, फिल तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, इसके destruction के पीछे क्या reason है, हम लोग इससे जानेंगे, यहां destruction नहीं, depletion word use होगा, इसके पीछे main responsible है CFC, जिसका full form है chlorofluorocarbon, यह chlorofluorocarbon क्या है, यह एक ऐसा coolant है, जिसमें हम लोग refrigerator और air conditions में यूज करते हैं, आज के वक्त में हम सब लोग chlorofluorocarbon, जो एक coolant है, जो ठंडा करने का काम करता है, यह coolant जैसे ही आप fridge खोलते हैं, वो atmosphere में जाता है, और दिरे दिरे layer layer होकर ozone layer तक पहुंचता है, जहां पर इसके chlorofluorocarbon के chlorine molecules react कर जाते हैं ozone के साथ, और ozone का जो quantity है, वो धिरे दिरे decrease करते हैं, हर्म पहुंचाते हैं ozone layer को तो बहुत ज्यादा important हो जाता है हमें यह समझना कि हम किस तरह से इस चीज को रोख सकते हैं, अगर ozone layer का destruction हो गया, तो ozone layer के वज़े से UV rays directly हमारे उपर पढ़ेंगे, और UV rays अगर directly हमारे उपर पढ़ता है, तो हमाई skin cancer, skin के अलग diseases, बहुत तरह के diseases हमें होने लगेंगे, इस कोई cream काम में नहीं आएगा, अगर ozone layer में deflation हुआ, बलकि हमें खुद इसे समझना पढ़ेगा, अब कैसे हम समझें, कैसे हम इसे ठीक करें, तो freeze के इस्तमाल बंद कर सकते हैं, बिलकुल नहीं, alternative के इस्तमाल कर सकते हैं, और किसी alternative के तरफ हमें बढ़ना पढ़ेगा, इस त बहुत और भी चीज़े हैं, जैसे के carbon dioxide gas, यह भी ozone layer के लिए deflation कर रहा है, आज तक हम लोगों ने बस यही जाना है, कि पेड लगाने चाहिए, क्योंकि पेड और हमारा बहुत अच्छा connection है, वरना पेड अगर नहीं रहेंगे, तो हमें oxygen नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं कि अगर, अगर plants नहीं रहें, तो humans को oxygen नहीं मिलेगा, लेकिन उससे पहले plants न रहे, अगर carbon dioxide का quantity बढ़ने लगा atmosphere में, तो यह carbon dioxide ozone layer को बुरी तरीक से deflation करेगी, कि ozone layer अपना काम करना बंद कर देंगी, नहीं कर पाएंगे, उसके सारे gases, यानि ozone खतम हो जाएंगे, और finally directly UV rays हमा हमारी death हो जाएगी, समझ सकते हैं, इसलिए ozone layer काफी responsible है, इन सारे चीजों को बचाने के लिए, तो depression के बारे में simple सा point यह निकल के आया, कि ozone layer depression के बीछे mainly responsible होते है, chloroflorocarbons यानि CFC और इसके लावा और भी है, CFC को full form पूछा जाता है examination में, इसे और detail में मैं discuss नहीं करता हू अब यह जान लेते हैं, जैसा कि question एक point दिया गया है, harmful effect of ozone layer depletion, तो इसके क्या क्या effect पड़ेंगे, लगभग मैंने बहुत सारे points आप लोगों को बता दिया है, और आप लोगों को भी clear हो गया होगा, कि क्या क्या होगे, तो मैंने बताए, skin paste का कुछ problems आएगे, इसके बीमारी है, इसके बारे में हमें details में discuss करना है, आपको पता है, आँक के उपर में हिंदी में मोतियाबिंद के बीमारी हो जाते है, जिसमें lens के उपर में एक layer आ जाता है, details में discuss करेंगे, आने वाले अपने life science के classes में भी, as well as physics में भी, इसका light वाले chapter में काफी discuss आने, वहां नहीं हो पाएगी, मरान life की बात करते हैं, वह भी destroy हो जाएगे, agriculture productivity will reduce और बहुत तरह के problems आएगे, यह था हमारा ozone layer का depletion से आने वाले प्रभाब, हम अपने अगले वाले class में greenhouse effect और global warming के बारे में जानने वाले हैं, समझी सकते हैं, यह chapters कितने connected हैं आपस में, सारी चीज़ किया है, atmosphere के different layers structure के बारे में, और साथी साथ उसका एक बहुत integral और important part हम लोगों ने जाना, ओजो layer उसके बारे में, hopefully यह वीडियो आपको काफी productive लगेगा, आप लोग इसका note बनाएंगे, अच्छी से preparation करेंगे, मिलते हैं अगले वीडियो में, till then do take care. ने ने प्लिवड़ क हमें включ Hastiv को किया गजे बनाएंगे, आपको काशा में वीडियो इसके बार इसकाट में, आपको कि लगी हम एक बालस के बालस कच्छी चुछीं के लगुतBaby अपको horas हम आपको कर दो दोगको कर दो दूएत हूपको आपक 준₂gging